असलाम अलेकूँ आज हम लोग बनाने जा रहे हैं लच्छा पराठा इसके लिए हमको चाहिए क्या क्या सामान गो हम आपको अभी बता देते हैं गेहु का आठा जो हम लोग रोज रोटी के लिए घर में यूज करते हैं एक कटोरी लिया हुआ है मैंने चुकि डिनर रुप में बना रहे हैं इसलिए जादा लियाक अटोरी भर के और उतने ही क्वांटिटी मैदा दोनों को एक बराबर क्वांटिटी में लेना है उसमें हम डालेंगे एक चमच कलोजी या मपरेला आपको कहते हैं ब्लैक सीड एक चोटा चमच अजवाइन यहां पर एक चमच लिया है नमक आप लोग अपने इसलिए इतना आप खातें लोग थोड़ा कम नमक खातें इसलिए इसलिए फेक चमच पर बनाने के लिए घी बड़ा चमच से एक चमच यह किए मैं इसको डाल दूँ इसमें फिर इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर जैसे आटा गुंधा जाता है जैसे गुल देंगे इसको अच्छे चबलू गुल देंगे अच्छे पानी नहीं रालना है थोड़ा सा आटे को टाइट रखना है नहीं तुछ उसकी परत नहीं बन पाएगी सरी से रूटी कितरा आटा नहीं गुलना है थोड़ा सा टाइट रखना है इसको अब इसको हम लोग 15-20 मिनट रेस्ट देने के लिए रख देंगे धगकर यह जो मैंने डो बनाया था वो देखिए बनके एकनी देर में अच्छा फासा एकदम चिकना हो गया है अब इसकी मैं लोई काटूंगी जितनी बड़ी लोई थोड़ी सी बड़ी रहती इसकी क्योंकि वरभ बनाने के लिए उसको बड़ा काटा गयाता है इस तरह से हम सब अपनी लोई बना लेंगे सारी लोई यहां जितनी हमको पराठे की क्वांटिटी चाहिए अपनी सारी लोई पना कर तयार कर लिए अब इसको कैसे बेलना है और कैसे परत आएगी इसकी परत बनाना अभी दिखाए और जिस पर बेलना है रोटी को थोड़ा साटा डाल देंगे ताकि चिपकेना और इसको अच्छी से पतला बिल्कुल बेल लेंगे इसको बेलने के बाद इसको पतली पतली स्टेप पूरी ने काटेंगे रोटी पतली पतली स्टेप इसमें काटेंगे जिससे वर्फ दाएगा जिससे लच्छा बनेगा अब इसमें घी को थोड़ा अच्छे से लगाएंगे ताकि सारे परत पे लग जाए अब सबसे में स्टेप इसका यह है कि इसको ऐसे करना है कि पूरा ऐसे अलग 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 यह अलग यह पूरा सिमेटता जाए आपस में एक दूसरे से अलग भी रहें लेकिन सारा एक होता जाए ऐसे खसका खके चिपबना नहीं चाहिए एक दूसरे में और अब यह इस तरह से हाँ से मोड़के लोई ऐसे बना देंगे और थी तरह मैं सारी बना कर रख रहे हूं कर दूसरे बहुत फोर्स लगा के नहीं बेलना है रोटी की तरह दीमी देमी हाँ से बेलना है अब हलके हाँ से उसरे फोर्स नहीं लगाना है अब ही जब रोटी पलट दूगी मैं तब आपने खीगा सेख जाएगी अच्छे से तब आदी मिनट बाद रोटी जब पलट दूगी फ्लेम को जड़ा सा स्लो और कर दूगी नहीं तो अंदर तक सेखेंगाने फ्लेम को थोड़ा सा तेज करूँगी अब एक साइड में पहले डाल गया है थोड़ा सा घी और फ्लेम को स्लो कर दिया अब इसको बलट दूगी अब दूसरे साइड में भी पहले डाल गया थोड़ा आदा चमच घी डाल गया है और इसको हलका गुलाबी होने तक तलती रहूंगी सेख भी रहूंगी इसकर अच्छा निकलेगा इसको गोश्ट के साथ चिकन के साथ खाईए मतन के साथ खाईए या मसाले वाली सब्सक्राइब इसको आखे साथ खाईए महाती टेस्टी देख लीजिए आप। इतना पैयारा कालर आया इसका आज प॥ा प्रख को दिखाई दे रहा हो यह रिखेता इस अब अलग अलग पढ़ने इसकी तारी पढ़न अलग अलग धिए दोनों तरब से खुलाबी हो गया है इनका खाने के लिए रड़ी है जो करा जो एंचाद का से लिए रड़ी उगा शाम फूलाया इता है एंचा से आंधर को के लिए खाण जब बैठे में पच्छों के साथ जारी आंगान खाने Immediately की Day शोचिल आजाने मैं आप लोग भी बनाएके चिकेन के साथ Works राठा का जैर मजाली। झाल झाल